और चलिया भागे बढ़ेंगे खबरों का रुख करेंगे असद के इंकाउंटर में अतीक एंफामली पूरी तरह से तूड गई है पेशी के दौरान अब अतीक को असद के इंकाउंटर की खबर मिली तो वो कोट में फूट फूट करोने लगा और अब खबर है कि अगले 24 गं पूलिस के सामने सरेंडर कर सकती है उससे पहले ही शाहिस्ता परवीन सरेंडर कर सकती है सरेंडर के बाद पुलस से बेटे असत का अंतिम दर्शन करनी की इच्छा चता सकती है दरसल उमेश पाल हत्याकान में अथी की पत्मी शाहसता परवीन भी आरुपी है पिशले 48 दिनों से शाहसता परवीन फराट चल रही है पांच दिन पहले शाहसता परवीन पर पुलस ने नाम की राशी बढ़ा दी है पहले 25,000 रुपे का नाम रखा गया था जिसे बढ़ा कर 50,000 रुपे कर दिया गया है परियाग राजमों मेशपल हत्यकान की 48 दिनों बाद यूपी अस्टीफ ने इस केस में आरूपी अतिक अहमत के बेटे असद अहमत और शूटर गुलाम मौहमत को मुट्वेट की तौरा धेल कर दिया एक तस्वीर जहांसी में पारिच्छा डैम के पास की है जहाँ यूपी पुलिस के अस्टीफ ने माफिया अतिक अहमत के बेटे असद और शूटर का एंकाउंटर कर दिया डैम के पास ही दोनों को धेल कर दिया गया सफीद कपड़े में जमीन पर किरा अतिक का बेटा असद और काले लिबास में शूटर गुलाम है मुट्बेर में मारे गए असद और गुलाम के पास से पिस्टल, रिवॉल्बर, हत्यार बरामद हुए है पोलिस के मताबिक दोपेर एक बजी के करीबर सूचना के आधार पर कुछ लोगों को रुका गया तो फारिंग शुरू हो गई जिसके बाद जब अभी कारवाई में स्टेफ ने असद और गुलाम पर फारिंग की जिसमें वो घायल हो गए और बाद में दम तोड दिया जिनके पहचान असद पुतर अतीक आमत तथा गुलाम पुतर मक्सूदन के रूप में हुई दरसल 24 वरवरी को मेशपाल हत्यकान को अंजाम दिया गया था इस वारदात में दो पुलिस कर्मी भी शहीद हुए थे इस कान के बाद से सभी शूटर फरार थे असद उमेश पाल हत्यकान में मुख्या रूपी था और 48 दिनों से फरार था उमेश पाल हत्यकान में असद खुद शामिल था असद और गुलाम दोनों पर 5-5 लाख रुपे का इनाम घोशित था मुटभेड में गैंक्सर अधीक एहमत का तीसरा बेटा और शूटर गुलाम मारा गया और उनके पास से पुलिस को अत्याधूने एक विदेशी हत्यार मिले हैं असद अहमत के हाथ में वॉल्थर P-88 पिस्टल थी जबकि शूटर गुलाम के हाथ में ब्रिटिश बुल्डॉग रिवॉल्वर जो एस्टेट के मुताबिक बेहत खटरणा खटियार और रेर विपन्स हैं एक वॉल्थर P-88 पिस्टल जर्मनी में बनाया जाता है वॉल्थर P-88 पिस्टल है जबकि ब्रिटिश बुल्डॉग रिवॉल्वर एक पॉकेट रिवॉल्वर है इससे आप आराम से जेव में शिपा सकते हैं उमेशवाल और उसके दो गनर्स की हत्किया के बाद STF और यूपी बोलस के लिए ऑपरेशन कितना एहम था इसको भी STF के एडिजी ने साफ़तोर पर बताया इंपोर्टन चैलेंजिंग केस था और इसमें लगातार यूपी एस्टिएफ ने पूरी ताकत लगा रखी थी आज एक बड़ी सफलता प्राप्त हुई है जब दो शूटर्स को ट्रैक डाउन किया गया एस्टिएफ के सकारवाई के बाद प्रदेश के मुख्य मन्फी योगी आधितनात ने एस्टिएफ अधिकारियों के साथ पूरी टीम की तारिफ की है योपी एस्टिएफ से हुई मुट्वेड में मारे गया अतिक के शूटर गुलाब मुहमत की परिवार ने उसका शूटर गुलाब मुहमत के भाई राहिल हसन ने अपने बड़े भाई का शूटर लेने से इनकार कर दिया है परिवार को कलंकित करने का कार किया है उमेश पाल के हत्या के बाद 20 मार्च को प्रयागराज पुलिस और प्रशासर ने बुल्डोजर चलवा कर गुलाब मुहमत का घर जमीदोस कर दिया था इसके साथ ही गुलाब मुहमत के ओपर 5 लाख रुपे का इनाम घोशित हो गया था उसी दरा बेटी के हरकत को नामाफी बताते हुए अलान किया कि वो कभी उसका मूह नहीं देखेगी गुलाब मुहमत वही शूटर है जो 24 फरवरी को मेश पाल पर हुए हमले के ठीक पहले खात लगा कर एक मुबाइल चौप में ग्रहक बरकट छिपा हुआ था और जैसी ही हमला शुरू हुआ तो गुलाब मुहमत मुबाइल शौप से निकलकर रुमेश पाल और सुरक्षा कर्मियों पर फायर करने लगा था 24 फरवरी को हुए प्रयाप कान के बाद से असाद और गुलाम समय पास शूटर्स की तलास में पुलिस खाक चान रही थी और दोन स्पेक्टर शामिल थे स्टीएफ 48 दिन से लगातार इन्हें ट्रैस कर रही थी दरसल 24 फरवरी को मेश पाल हत्या कान के बाद असाद और गुलाम बाइक पर बैट कर कानपूर पहुँचे इस तरह के इंटलिजर्स इंपूट से कि असानी अस्तर पे या रास्ते में कॉन वाय पे हमला करके अपराधियों को चुड़ाया जा सकता है उसको देखते हुए हमारी स्पेशल फोर्स तरकास्टीविल प्लिस की विशेश्टी में लगाई गी फिलाल असद और गुलाम के एंकाउंटर के बाद प्रियागाज में सतरक्ता बढ़ गई है सोशल मीडिया फ्लैटफॉर्म्स पर भी नज़र रखी जा रही है असद और शूटर गुलाम के एंकाउंटर के बाद उमेश पाल के परिवार ने मुख्यमंतरी योगी आतिते नाथ का अभार जटाया है 12 वरवरिक उमेश पाल के हत्या के बाद से लगातार उमेश का परिवार यूपी सरकार से अतीक अश्रफ और हत्याकार में शामिल शूटर्स के एंकाउंटर की मांग कर रहा था लेकिन अतीक के बेटे और उसके साथी की मुटफेड में मौत की खबर मिलते ही उमेश पाल की मां और पत्नी ने 48 दिन बाद रहत की सांस ली है असत और गुलाम के एंकाउंटर पर उमेश पाल की पत्नी जोया पाल ने सीम योगी आततनात को धनेवाद देते हुए कहा कि योगी जी ने अपना काम करके दिखाया है किया है बहुत अच्छा किया है उनने अपनी बेटी का सुहाग के कातिलों को सजा दिलाई 24 परवरी को मेश पाल पर अती के बेटे असत और इसके गुर्गों ने कोड से लोटने के बाद घर के बाहर असलों और बम से हमला कर दिया अमले के दोरान असत नहीं गली में दोड़कर उमेश पाल को उनके घर के बाहर गोली मार दिती और हमले के दोरान बम मादहे आरूपी गुड़ों मुस्लिम के बम से उमेश पाल के सुरक्षा पे तनास सिपाई की जान चली गई थी लेकिन असद और गुलाम के इंकांटर को लेकर अवुतर प्रदेश की राजनीती में भी उबाला गया है क्योंकि समाजवादी पार्टी ने इस एंकांटर के बहाने सरकार पर हमला बोल दिया माफियती के बेटे असद और शूटर गुलाम के एंकाउंटर के खबर साबने आते ही सबसे पहले सपा के अधिकरत प्रवक्ता आमीक जामई ने एक ट्वेट करते हुए लिखा की एंकाउंटर न्याय नहीं है इसके बाद खुद सपा अधियक शकले शुयादर ने ट्वेट करके अंकाउंटर ही नहीं बलकि सरकार पर भी ये लिखते हुए सवाल उठा दिये की जूटे अंकाउंटर करके भाजपा सरकार सच्चे मुद्दो से ध्यान भटकाना चाह नहीं है भाजपाई न्यायले में विश्वाश ही नहीं करते हैं आज के वहालिया एंकाउंटरों की भी गहन जांच बरताल हो और दोश्यों को छोड़ा ना जाए सही गलत के फैसलों का अधिकार सत्ता का नहीं होता भाजपा भाई चारे के खिलाफ है उत्तव देश में फेक इंकाउंटर है अधिकारी अपनी कुर्सी बचाने के लिए अधिकारी अपना सब कुछ भी दाओं पे रख कर दिये सरकार के दबाव में ये घटनाय कर रहे हैं इस एंकाउंटर पर AIMIM के अध्यक्ष असुद्दीन OVC ने भी सवाल उठाये हैं और असद एंकाउंटर को मजभब से जोड़ दिया लेकिन भाजपा ने पर लटवार करते हुए एंकाउंटर पर सवाल उठाने वालों की मंचा पर सवाल उठाये हैं अखलेश यादव और समाजवादी पाचिक के ओर से UPSTF और अतिक के बेटे असद के बीच को इंकाउंटर पर सवाल उठाये जाने पर भाजपान ने अकलेश यादव से सवाल दाग दिये प्रियागरास सिभाच्वा विधायक और पूर मंत्री सिधाट नार्ट सिंग ने कहा कि अखलेश यादव ने पहली से ही अतिक के बेटे असद के अनकाउंटर पर सवाल उठाना तैकल दिया था और इसलिए अखलेश यादव ये स्टियाफ और पूलिस की प्रस कॉन्फरेंस होने का अंतिजार नहीं किया अखलेश यादव ही नहीं बलकि मायवती ने भी अनकाउंटर पर सवाल उठाती हुए ट्विट कर दिया कि प्रयागराज की अतिक अहमत के बेटे और एक अन्य की आज पूलस मुटभेड में हुई हत्या पर अनिको प्रकार की चट्चाएं गर्म है लोगों को लगता है कि विकास दुबे कान के दोराय जाने की उनकी आश्वेंग का सच साबित हुई है अता घटना के पूरे तर्थ्य और सच्चाई जनता के सामने आ सके इसके लिए ओचिस तरे जांट जरूरी है जिस पर डिप्टी सीम केश्य प्रसाद मौरे ने विपक्ष को कटगरे में खड़ा करती हुए कहा कि एस्टीफ ने कानून से मिले अपने अधिकारों के तहत ही एनकाउंटर किया है पुलिस के पास भी कानून के दौरा दिये गए अधिकार है उनके पास भी हतियार है उस हतियार का उनों ने भी उप्योग किया अकले स्यादोजी हों चाहे वेनमायवती हों सब को मैं की संयम बरतने की जरूवत है इसी बीच मुटभेड के बाद मुखेमंट्री कारली के तरफ से हुए ट्वेट मे एक बार फिर अपर आधियू को चेतापनी दे दी गई है कि उत्तरपरटेश में किसी भी कीमत पर माफिया बक्षे नहीं जाएंगे उमेशपाल मर्डर केस में माफिया अतीक हैमद और उसके भाई अश्रफ को कोट में पेशी के बाद चार दिन के पुलिस रिमांड पर भेज़ दिया गया और इसे बीच अतीक के रिमांड कोपी से बड़ा खुला सा हुआ अब उमेशपाल हत्यकार में पुलिस अगले चार दिनों तक अतीक हैमद और उसके भाई अश्रफ से कुश्टाज करीगी दोनों 14 से 17 अपरेल तक पुलिस की रिमांड पर रहेंगे पोलिस ने कोर्ट से 14 दिन कि रिमान्ट मांगी थी लेकिन कोर्ट ने 4 दिनों कि रिमान्ट की मंदूरी दी आतीक रिमान्ट कौपी से अब तक कर सबसे बड़ा खुलासा हुआ है जिसमें रतीक का पाकिस्तान कर्नेक्शन सामनी आया है माफिय अतीक के पास हतियारों का जखीरा है बॉर्डर पर डोन से गिराए के हतियारों को अतीक खरीता था पाकिस्तान की तरसे डोन से आते हैं हतियार अतीक के संबंद आईसाई और लशकर से है रिमान कॉपी में पाकिस्तान वाला कनेक्शन का जिक्र है जाहिर है उमेश्पाल हत्यकान से शुरू ही जांच का दायरा बढ़ सकता है क्योंकि माफिया आतीक का अब विदीश्वी कनेक्शन और लश्कर जैसे आतंकी संगटोनों से कनेक्शन की बात सामनी आ रही है मुम्किन है कि अब इस जांच में एनाइए जैसी एजनसी की एंट्री भी हो सकती है क्योंकि अब ये पूरा मामला रास्ट्रिय सुरक्षा से जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है ये भार्तिय जनता पार्ट्री का दोजार सत्रा का संकल पत्र है जिसमें साफ साफ लिखा है जीरो टॉलरेंस क्रिमिनल्स के प्रती है और इसी तरह से हमारी कारवाई हो रही है पुलिस के मुनादी करने की तस्वीरें उन्नाव के अचल गंज थाना इलाकी की है जह हमारी संक्या में जब पुलिस पहुँची तो बहां लोगों का जमावड़ा लग गया लेकिन जब पुलिस ने डुगडुगी बजवा कर मुनादी की तो पता चला पुलिस यहां गैंक्स्टर वशी खान की 30 करोड की संपत्वी कुर्क करने आई है हाला कि कुछ देद बाद पुलस ने जमीन का मुआना कर गैंग्स्टर वशी खान की 30 करोड की संपत्वी को पुर्ख कर दिया ताहती उसके कबजे वाली जमीन पर पोस्टर भी चस्पा कर दिया पुल करीब 30 विगे जमीन लेकर इसी प्राटिंग कर रहे थे जो इन्होंने अवैद संपत्य बनाया था जिसको जो है 14 वटे एक अंतरगत 30 विगे की संपत्य पुल की जाती है जिसकी कीमत वर्खान में करीब 30 कर रूप है साथ युसे जड़े दूसरे मावलों की तफ्तीश भी शुरू करती है ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी